किन परिस्थितियों के माध्यम से, चुनाव से या बिना चुनाव के, किन परिस्थितियों में हमारे भारतीय संविधान का निर्माण हुआ है, उसके हम पहले पार्ट में आपसे हम बात कर चुके हैं कि कब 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 संविधान सभा की मांग की गई थी, Constituent Assembly की कब कब डिमांड की गई थी। तो हमने बाल गंगाधर तिलक के अठारह सौ पंचानवे के मार्ग से लेते हुए कांग्रेस का ऑफिशियल उन्नीस सौ पैंतीस के मार्ग तक हमने आपको बताया। इसके बाद अगस्त प्रस्ताव उन्नीस सौ चालीस में, इसके बाद उन्नीस सौ बयालीस में क्रिप्स मिशन, वहां तक हमने बताया था। और फिर हमने बात की थी कि सेकेंड वर्ल्ड वार की समाप्ति के बाद ब्रिटेन में आम चुनाव होते हैं और नए प्रधानमंत्री बनते हैं। उन प्रधानमंत्री के बनने के बाद उस, उस वो उस समय जो प्रधानमंत्री होते हैं वो उदारवादी प्रधानमंत्री कहलाते हैं। उनका नाम है sir Clement Attlee. Sir Clement Attlee जब प्रधानमंत्री बनते हैं तो वो भारत में कैबिनेट मिशन भेजते हैं। चूंकि काफी लंबे समय से भारतीय संविधान की अपनी मांग उठाई जा रही थी, तो उसी तारतम्य में भारत में कैबिनेट मिशन भेजा जाता है। तो हम देखेंगे कि उन्नीस सौ छियालीस में कैबिनेट मिशन आता है। अब यहां से क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि कौन कौन लोग कैबिनेट मिशन में शामिल थे, तो आप इसको इस ट्रिक के माध्यम से याद रख सकते हैं। पी ए एस पास, पास में थे सर पैथिक लॉरेंस, दूसरे थे एवी अलेक्जेंडर और तीसरे थे सर स्टैफर्ड क्रिप्स। ये तीन लोग थे जो कैबिनेट मिशन में आए हुए थे और इसकी अध्यक्षता कर रहे थे सर पैथिक लॉरेंस। आपसे यहां से क्वेश्चन अगर पूछ दिया गया कि कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष कौन थे, तो सर पैथिक लॉरेंस थे। और इसमें अगर तीनों सदस्यों के बारे में पूछ दिया गया तो Pethick Lawrence, A B Alexander, Stafford Cripps, या इसको ऐसे आप याद रखेंगे पास के माध्यम से। ठीक है, यहां तक बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, अब आपके मन में एक प्रश्न उठता होगा कि ये कैबिनेट मिशन, इसका नाम क्यों रखा गया। तो इस, इस मिशन का कैबिनेट मिशन का नाम रखे जाने का सबसे महत्वपूर्ण कारण ये है कि इसमें जो तीनों सदस्य थे वो ब्रिटिश कैबिनेट के ही सदस्य हुआ करते थे, इसलिए इस मिशन का नाम कैबिनेट मिशन पड़ा, बस और कुछ नहीं। अब इसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें कही गई। दो अत्यंत महत्वपूर्ण बातें थी जो कैबिनेट मिशन द्वारा एक प्रस्ताव के माध्यम से कहा गया कि भारत अपनी संविधान सभा का गठन कर सकता है। और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण जो बात थी वो ये थी कि अंतरिम सरकार का गठन करना है। किसमें? कैबिनेट मिशन में कहा गया। अगर आपसे यह क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कि अंतरिम सरकार का गठन किस मिशन के माध्यम से हुआ, तो आप आंसर करेंगे कैबिनेट मिशन। वहीं अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि संविधान सभा को बनाने का किस कैबिनेट मिशन के द्वारा कहा गया है, तो आप आंसर देंगे कैबिनेट मिशन के द्वारा दिया गया है। ठीक है, यहां तक बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ये हुआ कि कैबिनेट मिशन भारत आता है उन्नीस सौ छियालीस में, ये आप नोट डाउन कर लिए। इसके बाद इसके बाद होता क्या है कि सन उन्नीस सौ छियालीस में ही हमारी संविधान सभा का गठन किया जाता है। चूंकि आप आपको मैं पहले ही इसके पहले पार्ट में ही बताया था कि सन उन्नीस सौ अड़तीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि भारत की जो संविधान सभा होगी भारत के बेस्ट मताधिकार द्वारा चुनी हुई संविधान सभा होगी। तो उन्होंने उन अड़तीस में ही कह दिया था कि चुनी हुई संविधान सभा होगी, तो संविधान सभा के लिए भारतीय संविधान सभा भारतीय संविधान सभा के कुल तीन सौ नवासी, तीन सौ नवासी सदस्य थे। सदस्यों की संख्या सदस्यों की संख्या तीन सौ नवासी थी। ठीक है, अब हम एक एक करके बताएंगे कि कैसे। तो पहला है ब्रिटिश भारत, ब्रिटिश भारत, दूसरा है कमिश्नरी क्षेत्र और तीसरा है देसी रियासत। British India, commissionery and princely state, इसमें बंटवारा किया गया था। ठीक है, जिसमें ब्रिटिश इंडिया से दो सौ बानवे सदस्य थे, ठीक है, दो सौ बानवे, कमिश्नरी क्षेत्र से चार सदस्य थे और वहीं देसी रियासतों की बात करें तो तिरानवे सदस्य थे। तो ये आप आपसे यहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, पहले पूछे गए हैं, तो आपको ये याद रखना है कि दो सौ बानवे ब्रिटिश भारत से, चार कमिश्नरी क्षेत्र से और तिरानवे प्रिंसली स्टेट या देसी रियासतों से थे। अब इनका बंटवारा कैसा हुआ, तो जैसे आपको जानते हैं कि आप इसको या तो नोट डाउन कर लें या तो आप इसको याद रखें कि पर दस लाख पर एक सदस्य की गणना की गई थी कि अगर दस लाख जो पॉपुलेशन होगी उस पे एक सदस्य का निर्वाचन होगा, उसी निर्वाचन के तारतम्य में कुल तीन सौ नवासी सदस्यों की संख्या रखी गई थी और उसको ब्रिटिश भारत, कमिश्नरी क्षेत्र और देसी रियासत के बीच में बंटवारा किया गया था।
ठीक है, यहां तक बातें आपको क्लियर हो गई। अब आपके यहां से कमिश्नरी क्षेत्र से क्वेश्चन आता है कि कौन कौन से कमिश्नरी क्षेत्र थे, तो आप इसको याद रखने का एक तरीका है या दूसरे शब्दों में कहें कि ट्रिक है, ए बी सी डी। इस ट्रिक से भी याद रख सकते हैं। ए से अजमेर हो जाता है, बी से है बलूचिस्तान, सी से है कुर्ग जो वर्तमान में कर्नाटक में है, ठीक है, और डी से डी से दिल्ली हो जाता है। ठीक है, तो इसको आप इस तरीके से याद सक, रख सकते हैं कि ये चार कमिश्नरी क्षेत्र हैं, ए बी सी डी करके, अजमेर, बलूच, कुर्ग और दिल्ली। इसको आप याद रख सकते हैं। अजमेर इंडिया में है, बलूचिस्तान इस समय वर्तमान में पाकिस्तान में है, और ये नीचे के दो क्षेत्र हैं ये भी इंडिया में है। ठीक है, अब यहां समझने वाली बात है कि आप इसको याद रखेंगे कि आपसे कभी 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 कभार क्वेश्चन पूछ दे पूछ दिया जाता है कि किस रियासत ने संविधान सभा में कभी प्रतिनिधित्व ही नहीं किया, तो आपका आंसर होगा हैदराबाद। हैदराबाद ऐसी देसी रियासत थी जिसने संविधान सभा में कभी भाग ही नहीं लिया। ये क्वेश्चन पूर्व में कई बार पूछे गए हैं, आगे आने वाले एग्जामों में भी संभावनाएं हैं कि यहां से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएं। अब आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि इनके लिए चूंकि चुनी उन्नीस सौ अड़तीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा कहा गया था कि चुने हुई हमारी संविधान सभा होगी, पर हम आपको यहां थोड़ा सा क्लियर करना चाहेंगे कि जो ब्रिटिश भारत के सदस्य कमिश्नरी क्षेत्र के सदस्य थे, माने इन दोनों के सदस्य थे, इनका चुनाव होना था, इन दोनों का चुनाव होना था, कमिश्नर ब्रिटिश भारत का कमिश्नरी का, और यहां नामांकन होना था। देसी रियासत का जो प्रमुख होता था, मानिए दूसरे शब्दों में कहें तो राजा जो देसी रियासत का प्रमुख होता था वो यहां से अपनी अपनी रियासत से एक एक नामांकन करेगा और ब्रिटिश भारत से कमिश्नरी क्षेत्र से चुनाव के माध्यम से यह प्रक्रिया पूरी की जाएगी। ठीक है, अब आपको एक चीज याद रखना है कि इनका चुनाव चुनेगा कौन, इनको इनको कौन चुनेगा, तो जो हमारी प्रांतीय विधानसभा थी, प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों द्वारा सदस्यों द्वारा चुनाव ठीक है, सदस्यों द्वारा चुनाव। तो ये जो प्रांतीय विधानसभा के सदस्य थे वो ब्रिटिश भारत के दो सौ बानवे सदस्यों और कमिश्नरी क्षेत्र के चार सदस्यों को चुनते हैं। अब आपके मन में एक प्रश्न उठेगा या या आगे या एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि प्रांतीय विधानसभा के सदस्यों की संख्या कितनी थी, तो आप इसको नोट डाउन करेंगे कि इनकी कुल सदस्य संख्या सदस्य संख्या इनकी कुल थी पंद्रह सौ पचासी। कुल सदस्य इनकी कुल सदस्य संख्या पंद्रह सौ पचासी थी। आप इसको नोट डाउन कर लें क्योंकि यहां से क्वेश्चन आने की संभावनाएं हैं। ठीक है, तो यहां तक आपको चीजें समझ में आ गई कि जो देसी रियासत तिरानवे, कमिश्नरी क्षेत्र से चार, ब्रिटिश इंडिया से दो सौ बानवे, इनको चुनता कौन था? प्रांतीय विधानसभा के सदस्य। इनकी कुल संख्या कितनी थी? इनकी कुल संख्या पंद्रह सौ पचासी थी। यहां तक चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी कि इनकी इतनी कुल संख्या थी। और हैदराबाद ऐसी देसी रियासत थी जिसने कभी संविधान सभा में पार्टिसिपेट ही नहीं किया, माने उसने भाग ही नहीं लिया। अब अब आगे आते हैं हम कि अब यहां से आप एक नोट डाउन करेंगे कि संविधान सभा का चुनाव जुलाई अगस्त उन्नीस सौ छियालीस में होता है। ठीक है, जुलाई अगस्त माह के वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में संविधान सभा का चुनाव होता है। चूंकि यहाँ चुनाव होगा, यहाँ नामांकन होगा, इसलिए संविधान सभा को आंशिक रूप से चुनी हुई और आंशिक रूप से नामांकित विधान संविधान सभा कहा गया है। ठीक है, तो इसको जोड़ दे के बोल रहा हूं, आपको यह समझने वाली चीज है कि आंशिक रूप से चुनी हुई और आंशिक रूप से नामांकन है, पूरी पूरी रूप पूर्ण रूप से चुनी हुई नहीं है ना, पूर्ण रूप से नामांकन ही है, इसलिए आंशिक रूप से चुनी हुई और आंशिक रूप से नामांकित हमारी संविधान सभा है। ठीक है, यहाँ नामांकन होता है, वहां चुनाव होता है। ठीक है, और चुनाव कब होता है? जुलाई अगस्त माह उन्नीस सौ छियालीस में इसका चुनाव होता है। अब आगे हम देखेंगे कि इसके परिणाम क्या होते हैं। तो अगर हम परिणामों की बात करें, यहां अगर हम आपसे लिख दें तो कांग्रेस को कांग्रेस को कुल दो सौ आठ सीटें मिलती हैं। मुस्लिम लीग मुस्लिम लीग को उन्यासी सीटें मिलती हैं, दो सौ आठ और उन्यासी मुस्लिम लीग को मिलती हैं। ठीक है, वहीं हम निर्दलियों की बात करें, निर्दलीय सदस्य आठ थे और अन्य क्षेत्रीय दल की संख्या सात थी। अब कहीं कहीं आप लिखा हुआ एक सात पंद्रह पा जाते हैं, ठीक है, तो वहां कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। निर्दलियों की संख्या आठ थी, अन्य क्षेत्रीय दल जो छोटे छोटे अन्य क्षेत्रीय दल थे उनकी संख्या सात थी। ये कुल मिला के हो जाते हैं तीन सौ नवासी। ठीक है, अब यहां समझने वाली बात है कि इसको आप नोट कर लें, हम इसको हटाए दे रहे हैं। अब समझने वाली बात क्या है कि उस समय कुछ चीजें थी जिनको आरक्षण प्राप्त था। ठीक है, आरक्षण किनको किनको प्राप्त था? आरक्षण प्राप्त था पहले तो सामा, मैं आपको बता दूं कि सामान्य किनको कहा जाता था, जनरल किसको कहा जाता था। तो जनरल कहा जाता था हिंदू प्लस बौद्ध प्लस जैन, ये सामान्य कहे जाते थे। कब? उन्नीस सौ छियालीस की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। फिर इसके बाद वहां पर मुस्लिम और सिख, इन दो कम्युनिटियों को आरक्षण प्राप्त था। इसको मुस्लिम को, सिख को आरक्षण प्राप्त था कब? उन्नीस सौ छियालीस में। ठीक है, हम वर्तमान समय की बात नहीं कर रहे हैं, हम उन्नीस सौ छियालीस की बात कर रहे हैं। तो ये स्थितियां थी उस समय पर, और उसी में कांग्रेस को दो सौ आठ, मुस्लिम लीग को उन्यासी, निर्दलीय को आठ, अन्य क्षेत्रीय दल को सात। ठीक है, ये सीटें मिलती हैं जो जुलाई अगस्त में उन्नीस सौ छियालीस में चुनाव होते हैं, तो इसमें ये सीटें मिलती हैं। अब आपके मन में एक प्रश्न उठता है कि हमने तो बता दिया कि कांग्रेस को दो सौ आठ, मुस्लिम लीग को उन्यासी और अन्य क्षेत्रीय दल को सात और निर्दलीयों को आठ सीट मिलती है। अब आपके मन में प्रश्न उठेगा, या आपसे क्वेश्चन इसके पहले पूर्व में पूछा गया है, आगे आने वाले समय में पूछा जाए कि एस सी वर्ग से कितने सदस्य थे। तो एस सी वर्ग से सदस्यों की संख्या छब्बीस थी, और वहीं एस टी, अगर हम जनजाति के सदस्य संख्या की बात करें तो एस टी वर्ग से तैंतीस सदस्य थे। किसमें? संविधान सभा में। इस तीन सौ नवासी में से एस सी वर्ग से, जाति वर्ग से छब्बीस थे और जनजाति से तैंतीस थे। ठीक है, यहां तक बात आपको क्लियर हो गई होगी। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि महिलाएं कितनी निर्वाचित हुई, महिलाओं की संख्या, महिलाओं की संख्या या महिला सदस्यों की संख्या, दूसरे शब्दों में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी संविधान सभा में, तो वो थी पंद्रह। ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सर्वाधिक कहां से थी, तो संयुक्त प्रांत से थी, उसको यूनियन प्रोविंस कहते थे।
पुराना यूपी और नए यूपी जिसको आप उत्तर प्रदेश कहते हैं, वहां से सदस्य की संख्या पांच थी। ठीक है, यहां तक चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, अब आगे हम थोड़ा सा जल्दी जल्दी आपको बताना चाहेंगे कि इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट बात है जो आपसे कभी ना कभी पूछ लिया जाएगा, या कि अब हम तुम आपसे एक चीज सिर्फ कहना चाहते हैं कि आपसे क्वेश्चन पूछेगा एकमात्र मुस्लिम महिला सदस्य का नाम पूछ लिया जाएगा तो आप क्या आंसर करेंगे? तो उनका नाम है बेगम एजाइल रसूल। एकमात्र मुस्लिम महिला सदस्य का नाम था बेगम एजाइल रसूल, किन उन पंद्रह में से, ठीक है, एक नाम। और आपसे दलित महिला या एकमात्र दलित महिला, दलित महिला सदस्य पूछ लिया जाए तो उनका नाम है दक्षयामी बेल्यानी। ये आप नोट कर लें कि एकमात्र एकमात्र मुस्लिम महिला सदस्य बेगम एजाइल रसूल थी और दूसरी ही महिला एकमात्र दलित महिला या दलित महिला सदस्य कौन थी? दक्षयामी बेलियामी। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। फिर इसके बाद ये संविधान सभा का चुनाव होता है, ये सदस्य चुने जाते हैं। ठीक है, अब इसके बाद बात आती है कि इनकी पहली बैठक कब होती है। तो इसकी बैठक होती है नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में। कहां होती है? तो संसद के केंद्रीय सभागार या कक्ष में। ठीक है, सदस्य इनकी बैठक होती है। और तीन सौ नवासी में से कितने कुल सदस्य पहुंचते हैं बैठक में? कुल सदस्य पहुंचते हैं इस बैठक में तो दो सौ ग्यारह। कहीं कहीं आप दो सौ सात पाएंगे, पर दो सौ ग्यारह ही आप इसको करें, कहीं कहीं ये गलत है। कुल दो सौ ग्यारह सदस्य पहुंचते हैं, कहीं कहीं आप लिखा दो सौ सात पाएंगे। ठीक है, पर आपको याद रखना है कि दो सौ ग्यारह सदस्य ही उस संविधान सभा में पहुंचते हैं। अगर वहीं महिलाओं की बात करें, महिला कितनी सदस्य आई? महिलाओं की अगर हम बात करें तो केवल नौ सदस्य ही आती हैं, पंद्रह में से नौ सदस्य ही इस संविधान सभा में आती हैं। अब आपके मन में प्रश्न उठता होगा या क्वेश्चन उठता है कि संविधान सभा की पहली बैठक तो नौ दिसंबर को हो जाती है, पर इनके इनका अध्यक्ष कौन, अध्यक्षी कौन करता है? तो हम आपको बता देते हैं कि संविधान सभा के अस्थाई सॉरी अस्थाई अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा। ये क्वेश्चन पूछे जाने की पूर्ण संभावना है कि संविधान सभा के पहले अस्थाई माने अस्थाई अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा थे। सच्चिदानंद सिन्हा ही क्यों थे, ये कहां से लिया गया है? तो ये फ्रांस से, हम आपको बताते हैं आगे थोड़ा सा, ये फ्रांस देश से लिया गया है, ठीक है। ये पूछा भी जा सकता है आगे। चूंकि फ्रांस में ऐसी रिवायत थी कि उसकी जब कोई बैठक होती थी तो जो भी सीनियर सदस्य होता था उसको अध्यक्ष बनाया जा बनाया जाता था, तो वही फ्रांस से ही लिया गया है। और उस समय चूंकि चुनाव अध्यक्ष का नहीं हो पाया था, इस वजह से सबसे ओल्ड या सबसे बुजुर्ग सदस्य सच्चिदानंद सिन्हा थे, इसलिए इनको अस्थायी अध्यक्ष बनाया जाता है, ठीक है। यहां तक बातें आपको क्लियर हुई हैं। वहीं अस्थायी वहीं अस्थायी अध्यक्ष की बात करें तो इसके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इसके बाद में जब चुना जाता है, चुनाव होता है, तब ये अस्थायी अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद होते हैं, ठीक है। और दो उपाध्यक्ष होते हैं, टीवी कृष्णमाचारी, आप जानते होंगे कि टीवी कृष्णमाचारी इसके एक उपाध्यक्ष होते हैं और दूसरे उपा दूसरे एस सी मुखर्जी इसके उपाध्यक्ष होते हैं, ठीक है। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, संवैधानिक सलाहकार, संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो doctor V N Rao, V N Rao संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे। बाद में आप जानते हैं कि ये आ, विश्व अदालत में जज का कार्य करते हैं, यू एन ओ में भी ये कई कमेटियों के सदस्य और अध्यक्ष नामांकित होते हैं। तो दोस्तों यही हम ये दूसरा अपना लेक्चर खत्म करते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा कृपया फीडबैक दें, हमारे चैनल पर बने रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।